अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सारे अच्छे से रहें, खुश रहें। आज हम एम आई के ऊपर वीडियो बनाते हैं। एम आई का फ़ोन है ये, ठीक है। एंड्रॉयड वर्जन अलेवन है, M I U I twelve point five point two है, ठीक है। Mi Cloud है, इसको हम रिमूव कर लेंगे परमानेंट, ठीक है। तो बिल्कुल अनलॉक कर लेंगे। एक होता है ना रीलॉक आता है दोबारा, बिल्कुल अच्छे से देख लेना। कोई भी फ़ोन कर सकते हो आप, ठीक है, छोटे से लेके बड़े तक है। तो ये एम आई का शायद एट ए या एट होगा। बिल्कुल आराम से देख लेना, अच्छे से देख लेना हमने क्या करना है, ठीक है। अगर आपका फ़ोन एम टी के है तो बैक ढक्कन खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपने दोनों स्विच ऑफ करके दोनों तीनों बटन दबाओ, तब जाके वो खुद ही रिस्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो जो ये क्वालकॉम फ़ोन होता है, इसको ई डी एल होते हैं, ये दो पॉइंट ई डी एल है, ठीक है। इसको पहले दोनों जो ये ई डी एल पॉइंट है दोनों शॉर्ट कर लो, उसके बाद यू एस बी इन कर लो, बैटरी रिमूव करके, ठीक है। जैसे ये दो बटन, ये दो पॉइंट में दबा के रखूँगा, मतलब शॉर्ट कर लूँगा। डिवाइस मैनेजर में शो करता हूँ आपको, तब जाके आपको समझ आ जाएगा। यूएसबी ड्राइवर इंस्टॉल होना चाहिए हमारा क्वालकॉम का, ठीक है, तब जाके ये पॉड बना लेगा नाइन डबल ज़ीरो एट का। ये देख लीजिए, ये दोनों ई डी एल मैं शॉर्ट कर रहा हूँ ना, उसके बाद किसी दोस्त की हेल्प लेनी पड़ेगी। यूएसबी इन कर रहा हूँ, यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में आप देख लेना, वहाँ पे पॉड शो हो जाएगा क्वालकॉम का नाइन डबल ज़ीरो एट का। ये देख लीजिए, अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आपको दिखेगा ये क्वालकॉम, ठीक है, नाइन डबल ज़ीरो एट आ गया ना। अब इसको हम कैसे Mi Account Remove कर लेंगे, हमने Unlock Tool ओपन करना है। आप यू एम टी से भी कर सकते हो, और भी बहुत सारे टूल है, तो मैं Unlock Tool की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि Unlock Tool मेरे हिसाब से अभी सारे डोंगल बॉक्स, ओ सॉरी बॉक्स नहीं है, डोंगल जितने भी आजकल सबसे आगे जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे Unlock Tool मैं लॉगिन करता हूँ। देखो जहाँ पे हमें कभी-कभी प्रॉब्लम आती है ना, वो फेल आता, कुछ आता है, कुछ बकवास है ना, होता ही नहीं है, तो वो भी मैं बता दूंगा इस वीडियो में, वो प्रॉब्लम कहाँ पे होती है, ठीक है ना। आप अच्छे से देख लेना, मैं आपको बता दूंगा। कभी स्पीड करता था मैं वीडियोस में, कुछ करता था, तो इस वीडियो में कोई स्पीड नहीं है, कुछ नहीं है, जैसे वीडियो बनी है बिल्कुल आपके सामने वैसे ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट कर लें, हमने क्या करना है, इसको ओपन होने दो, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। फ़ोन हमने क्वालकॉम का पहले कनेक्ट करना होता है, समझ गए, तब जाके यहाँ पे आ जाता है ये, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा साइड करता हूँ, ठीक है। ये तब जाके आता है यहाँ पे, अगर क्वालकॉम का फ़ोन हो, फ़ोन पहले कनेक्ट कर लो तब यहाँ पे। अब ये एम आई का फ़ोन है, चलो मैं यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ mi 8, ठीक है। Mi 8 E D L पे जाता हूँ मैं, यहाँ पे ये जो है ना, क्या नाम है इसका, Mi Cloud डिसेबल, ठीक, इस पर क्लिक करते हैं। फ़ोन ऑलरेडी कनेक्ट है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो हमें अगर दिक्कत आती है तो हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। देखो एक mi 8 है, ठीक है, तो उसमें फिंगरप्रिंट लॉक होता है ना पीछे पीछे। एक 8A है उसमें पीछे फिंगर लॉक नहीं होता, ठीक है, इसमें है पर फिर भी ये यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे कुछ पंगा बता रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है आप ये वीडियो अच्छे से देख लेना, ठीक है। दोबारा ट्राई करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं। तो अगर आपका फ़ोन एम्प्टी की है, फ़ोन को खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले आपने मॉडल नंबर सेलेक्ट करना या एम्प्टी के कल की वीडियो में मैंने आपको बता दिया, पहले हमने क्लिक करना है, उसके बाद तीनों बटन दबा के रख लो, on off volume up down, उसके बाद यूएसबी डाल के रख लो। जब वो स्विच ऑफ हो जाएगा आप ऑन ऑफ छोड़ देना, वो खुद आ जाएगा। देखो फिर आ गया ना पंगा। अब दिखाता हूँ मैं आपको क्या सीन क्या है। यहाँ पे हम 8A लगाते हैं, है 8 ही फ़ोन है पर 8A लगाते हैं, दोबारा इसको हम रिकनेक्ट करते हैं, ठीक है। बैटरी रिमूव करके रखी है मैंने, EDL दोनों जो सबसे लास्ट वाले हैं, चार पॉइंट है ना लाइन में, तो बैटरी की साइड जो दो पॉइंट है पहले दो ये शॉर्ट करने, यूएसबी डालनी है। देखो यहाँ पे आ गया, ठीक है, ये ये देख लीजिए आ गया ना यहाँ पे। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं Mi Cloud डिसेबल पे 8A मैंने किया, अभी 101% होना चाहिए क्योंकि दो ही मॉडल आते हैं ना, 8 और 8A। तो ये प्रॉब्लम इसलिए आती है, हम सही मॉडल कभी-कभी लगाते हैं ना पर टूल काम नहीं करता है, तो उसी के रिलेटेड कोई मॉडल नंबर आप सिलेक्ट किया कर ले, ठीक है। तो ऐसे मैं थोड़े मोबाइल नहीं, आपको पता ही होगा, मैं मैंने तो बहुत ज़्यादा किया है इसे, ठीक है, आपने भी किए होंगे। ये देख लीजिए एक ही क्लिक से Mi Cloud और FRP भी लगी थी वो पहले आपने देखा होगा ऊपर, FRP भी इसने रिमूव किया एम आई अकाउंट पे, ठीक है, FRP भी इसने किया, Mi Cloud और यूज़र डेटा भी फॉर्मेट कर दिया, ठीक है। अब मैं इसको बैटरी लगा के ऑन करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेता है ये, मैं स्पीड नहीं कर लूँगा क्योंकि अगर मैंने स्पीड की है तो फिर थोड़ा बहुत और लगता है। आप आगे कर सकते हो फ़ोन को, ये सॉरी वीडियो को आगे कर सकते हो आप, ठीक है। मैं इसको कोई स्पीड नहीं करने वाला। ये देख लीजिए अब यहाँ पे FRP भी ख़त्म होगी, एम आई अकाउंट भी। अब मैं क्या करूँगा, जब ये फ़ोन ऑन हो जाएगा सेटअप करके, जब मेनू पे आ जाएगा, उसके बाद मैं वाईफाई कनेक्ट करके उसके बाद आपको मैं इंटरनेट भी चला के दूंगा, ऐसा ना हो दोबारा रीलॉक आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता ही है, यहाँ से आगे काफ़ी टाइम लगता है इसको ऑन होने में, तो आप थोड़ा बहुत आगे कर लेना वीडियो को। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट, शेयर, अगर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। ओके दोस्तों, लव you, अल्लाह हाफिज़।